अतिक के बेटे का आज इंकाउंटर हो गया भगवान सब की सुनता है जैसा हुआ सई हुआ जो जिसके संग जैसा करेगा उसके संग वैसा ही होगा अतिक अहमत के गुनाहों की सजा मिल लगी क्या उसे उसे मिलेगी और मिलेगी अतिक अहमत का जब तक इंकाउंटर नहीं होग तब तक हम लोग सान तो नहीं रहेंगे या के लिए श्यादव और अतीक अहमत में कोई फरक था या है या कभी हुआ है अखिले श्यादव अतीक हमेद एक है एक बजे रात की तस्वीरें आपको लखनो की सड़कों पर अतीक हमत के बेटे के इंकाउंटर के बाद का महोल दि इतना नुक्सान किया है मेरे कजिन ब्रग्धर है उनका एनकाउंटर एनकाउंटर बोले तो असको मरवाया उस addik ओख आहमत ने है अपने कुर्गों की मदर से और उस समय सफासरकार थी सफासरकार ने कोई सपोर्ड नीकरा आपके खिलाब जाज करवाई होगी उसे ने बोला था कि आप जो गुंडगर्दी कर रहे हैं उसके खिलाब पूरी जाज करवाई होगी सन 2012 लखनोऊ में खिले हैं धन्याब पूरी खिले होगी उनको कोई करवाई नहीं कुछ नहीं खुले हम अमरवादिया उनको आज उनके बेटे का इंकाउंटर हो गया अतीक है अतीक के बेटे का आज इंकाउंटर हो गया भगवान सबकी सुनता है जैसा हुआ सही हुआ जो जिसके संग जैसा करेगा उसके संग वैसा ही होगा जे मेरी दिल कि यह च्छानी है लाकों करोरों की चाहिए जो जैसा करेगा पढ़ना वैसा ही बुकतेगा योगी जी जो एंकाउंटर कर किया है और वो भी किसी आदमी की हरकत पर बहुत परिशान थे आप थोड़ी कम है उसे मिलेगी और मिलेगी और मिलेगी जब तक इंकाउंटर नहीं होगा तब तक हम लोग सांत नहीं रहेंगे अतिक हमत को सरयाम खुले आम गोली जबाना जीए इसा क्यों इतनी गुंडा गर्दी उसने मचाई है पूरे देश परदेश में कि उसकी वज़े से हम आनन्दा जितने लोकड़ हुए अब परिशान थे और परिशान है अब भी परिशान है अतिक इमात से नहीं हम नहीं है योगी बाबा तो बाबा के राज में बाबा-बाबा योगी बाबाद में कोई डिक्कत नहीं अपोई इतना खुलके बोल सकते थे पहले अतिक हम रवाय नहीं काभी नियुक नहीं है मेरा खुद कर जिन जागा भाई मरा गया अतिक हमाने खुद मर वाय उसको तो हम कुछ नहीं बोल पाए अब लिंगनाज बोल रहे हैं कि अतिक अहमत के खिलाब तो क्या होता हमें मरवा देता यह डल था बिल्कुल था अच्छा आज तो अखिले सियादो अतिक अहमत का जब बेटा मारा गया है तो कह रहा है कि मलब कि यह सब ठेक एंकाउंटर क अखिले सियादव और अतिक अहमत में कोई फरक था यह है या अखिले सियादव अकितिक अमेद एक हैं बिल्कुल एक हैं थे और भविश बेभी सायद रहेंगे अक्राइक कैमत का पूरा सपोरे अभी आज भी आज भी आती कैमत का लग रहा है कि समाजवादी पार्टी कहीन है नहीं संद रच्छन दे रही है हमेशंहे दिये पैले सब्सक्राइब हो यह ऊधिक है मैँ जब भी सापर्बती जेयल से आता है उनकी पूरी टीम संग में आती है वहां से यहां तक नहीं प्छुम में उनको अंको एंटडे कर दिया किस पोर्ट नहीं और के यह युगी बाबा के लिए इस समें ऐसा लायना योगी बाबा जिन्दाबाद रात आप देख रहा है एक बजय ये खुली सबकों पर लोग बोल ले हैं और कहिए कि अतीक अहमत की गुनाहों की सजा आज उसे इतीक अहमत को मिलती हुई नजर आ रहा है जिस तरीके से अतीक अहमत ने गुना किया ता ये आम जंता का एक तरी एंकाउंटर होना चाहिए है क्योंवि जितने उसने गुना करें उसके लिए एंकाउंटर भी कम है उसको नरक में भी जगह नहीं मिलनी चाहिए मर्डर एक्षोशन मनिलोंडिंग क्या कह नहीं करा मेरे सगे कजिन भाई को तो मैं तो चाहूंगा अपने गलेश दबाद दबाद उसका परवीन मलब की जो उनकी मा है उसके वारे में नहीं जानता अधिक है मत की पतनी अब भागी भागी गोम लाएंगी जैसा किया वैसा भ तो यह करेंगी पत्री का होता है वह लेकिन जो गलत करा रहे वो गलत है यह तमाम सारे आप देख रहे थे लखनो की षडकों पर हम रात एक बज़े कड़े हो कर लोगों से बातचीत करने की कोसिप लें यह लोगों का गुस्ता है जो आज हमें जब दिली से निकलने के अतीक हैमत के बारे में हर कोई बोलता हुआ हर कोई कहता हुआ नजार आ रहा है कि जो अतीक हैमा ने किया उसके गुनाओं की सजा आज उसे मिल लाई है यह सजा उसे पहले मिल जानी चाहिए थी जो लोग आज अतीक हैमत के बेटे के एक तरीके से समल्थन में यहां कह रहा है फलजी इंकाउंटर फेक इंकाउंटर उनको ये पबलिक की आवाज भी जरूर सुननी चाहिए लखनव पर खड़े होकर के आम जनता यहाँ पर बोल लएए कि जिस तरीके से उसके बेटे और जिस तरीके से उसके पूरे परिवार की दैसत रहती थी वो किस तरी STAR चरम पर रहती थी किसी तरीके से फिरोती चीना जबती कुछ भी कर सकता था उसके खिलाब कोई भी आवाज उठाने के लिए टयार नहीं होता था लेकिन आज जनता खुल कर बोल भी रही है और कह रहे अतीक अहमत के खिलाब जो भी कारवाई योगी बाबा कर रहा है योगी बाबा की सरकार कर रहा है ये पुलिस प्रतासन कर रहा है ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था साइद राजनीती सरच्छड की बज़े से ये सारी चीज़े पहले नहीं हो पाएं लेकिन अब और भी आ